सभी को प्रणाम। मेरा नाम लावण्या है, के जी बी वी अलीपुर मंडल चिन्नाकोडूर। बच्चों, आपने पिछली कक्षा में आ की मात्रा और न अक्षर के बारे में सीखा है, लिखना भी सीखा और उच्चारण करना भी सीख लिया है। तो क्यों ना हम आज की कक्षा में म, र और आ की मात्रा से बने शब्दों का उच्चारण करना और लिखना भी सीखेंगे। बच्चों, अब हमारा पहला अक्षर है म। म अक्षर से बनने वाले शब्द। म से मकान, म से मटका, म से मसाला, म से मटर, म से मलाई, माँ से महल। बच्चों, अब हम माँ अक्षर लिखना सीखेंगे। एक लकीर खींचकर छोटा सा गोलाकार बनाकर आड़ा रेखा खींचनी है और लंबी लकीर खींचने के बाद ऊपर शिरोरेखा लगानी है। ये बन गया माँ अक्षर। बच्चों, हम माँ अक्षर किस प्रकार लिखते हैं हम सीखे हैं। अब हम माँ का उच्चारण किस तरह करते हैं एक बार सुनिए। म, म, म। अच्छा बच्चों, ध्यान से सुन रहे हैं आप। म। आपने अक्षर को सीख लिया है, उच्चारण करना सीख लिया है, अभी लिखना भी सीख लिया है। अब हमारा अगला अक्षर है र। र अक्षर से बनने वाले शब्द। रा से रस, रा से रवा, रा से रवि, रा से रकम, रा से रस्सी, रा से रजनीगंधा। जो रा अक्षर किस प्रकार बनाया जाता है एक बार देखें। ऊपर से टेढ़ी रेखा खींचकर गोलाकार बनाकर नीचे की तरफ खींचना है और ऊपर अंत में शिरोरेखा लगानी है। ये बन गया आपका र अक्षर। बच्चों, आपने अभी तक र अक्षर से बने शब्दों को सीख लिए हैं। अक्षर किस तरह लिखा जाता है आपने सीख लिए है। अब हम उच्चारण किस तरह करते हैं सीखेंगे। र, र, र।
बच्चों, आपने अभी तक न, म, रा अक्षरों से बने शब्दों को आपने सीख लिया है। आ की मात्रा से बने शब्दों को सीख लिया है, उच्चारण करना सीख लिए है और अक्षर किस तरह लिखा जाता है वो भी सीख लिए हैं। अब अंत में हम आ की मात्रा से बने शब्दों को हम देखेंगे। आ की मात्रा से बने शब्द आग, आम, गाय, कार, तारा, नाव। बिना आ की मात्रा से बने शब्द यानी आ की कोई मात्रा नहीं होती। दूसरा है आ की मात्रा से बने शब्द। आ की मात्रा लगाए तो बना आ। इसका अर्थ है मुंह को ऊपर ले जाता है, मुंह पूरा खुल जाता है आ की मात्रा लगाने से। कम, काम, नम, नाम, पन, पान, कलम, कलाम, कमल, कमाल, कमला, मन, मान, कमर, कमरा। बच्चों, आज की कक्षा में आपने सीखा अक्षर और शब्द की परिभाषा उदाहरण सहित व्यंजन में आए हुए न, म, र का उच्चारण, अक्षर लिखना, उच्चारण स्थान, अक्षर पढ़ना और अक्षरों से बने शब्दों को आपने जाना है। अभी आप गृह कार्य में जो दिया जाएगा वह उत्तर पुस्तिका में आप लिखकर लाइए। धन्यवाद।